तो भाई, सिटेडेल की तीन एपिसोड आ चुके हैं Amazon Prime के ओपर और मैंने शुरुआत के दो एपिसोड का वेट किया था और उसके बाद मैंने एक और एपिसोड का वेट किया क्योंकि मैं ये चाहता था कि मैं इस शो को थोड़ा और अच्छे तरीके से समझ कर उसके साथ connect कर पाऊं इसलिए मैंने जब पिछले हफ़ते इसके दो एपिसोड साहे थे तो मैंने इसको रिव्यू नहीं किया था अगर आपको से टेडल के बारे में कुछ भी नहीं पता है तो ये Amazon Prime का एक नया शो है जो कि Russo Brothers ने create किया है हाँ वही Russo Brothers जिन्होंने Avengers Endgame और Captain America जैसी movies डारेट करी है तो उनसे बहुत ज़ादा expectations है शो को लेकर और वो expectation इसलिए भी है क्योंकि ये show भाई अभी तक का second most expensive show है इस show को बनाने में 300 million dollar लगे है और उससे ज़ादा सिर्फ और सिर्फ the rings of power में लगे थे 434 million dollar तो आप समझ सकते हो कि इस show के ओपर कितनी सारी expectations होंगी तो आज हम यही देखेंगे कि क्या ये show उन expectations पर खरा उतर पाता है या नहीं उतर पाता है अब इन तीनों episodes को देखने के बाद मैं ये कह सकता हूँ कि यार हम इस show को ना बहुती ज़ादा under appreciate करने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है वो इस show को बहुती ज़ादा बेकार reviews दे रहे हैं और इसको बहुती ज़ादा troll भी किया जा रहा है बट I think वो vibe थोड़ा ज़ादा हो गया क्योंकि यह series यार उतनी भी बुरी नहीं है तो citadel है क्या citadel एक secret spy agency है जो की पूरी दुनिया में अपने कुछ operations को perform करते हैं और वो पिछले 100 सालों से ऐसा कर रहे हैं लेकिन अब उनके सामने एक नई syndicate organization आ जाती है जिसका नाम होता है Manticore और वो इन citadel के सभी spies को खतम करना चाहती है और उनसे कुछ बहुती ज़ादा secret information निकलवाना चाहती है तो Italy में एक mission में Manticore citadel के सभी spies को मारने का plan बनाती है और उसको अच्छे तरीके से execute भी कर देती है लेकिन उसी समय citadel के दो spy agents बच जाते है जिनका नाम होता है Mason और Nadia लेकिन अब उनकी memory जा चुकी है तो क्या अब उनकी memory वापस आ पाएगी और वो Manticore से fight कर पाएंगे और अपनी citadel organization को बचा पाएंगे ये है इस पूरे show की कहानी तो इस series में किस चीज़ ने काम किया है सबसे पहले तो मैं कहाना चाहूंगा कि acting performances was A1 सबकी acting performances बहुत ही बढ़िया थी अगर आप characters के साथ सही तरीके से connect भी नहीं कर पा रहे हो तो फिर भी यार उनकी performances के दम पे वो आपको अपने साथ connect करवा ही लेंगे and spy universe के अंदर हम इस तरह की stories देख चुके हैं story के अंदर अभी तक मुझे कुछ ऐसा नया नहीं लगा है लेकिन जैसे जैसे आप episodes में आगे बढ़ते हो आपका जो connect है characters के साथ वो काफी जादा deep होता चला जाता है क्योंकि आपको उन लोगों की motivations पता चलने लगती है और जब आप उन characters के साथ connect कर जाओगे तो भाई तीसरा episode खतम होने के बाद जिस twist पर वो episode खतम होता है उसके बाद तो यार आप और भी जानना चाहोगे इन सभी characters के बारे में अब ये series भाई 300 million dollar में बनी है तो इसकी cinematography और editing और बाकी सारे जितने भी departments होते है उससे expectation तो बहुत जादा बढ़ जाती है लोगों की और इस series ने यार मैं कहूंगा उन expectations पर 50-50% perform करा है इसकी cinematography बहुत ही बढ़िया है बहुत grand लगती है editing बहुत ही crisp है सिर्फ 40-45 मिनट के episode है जहां पर इससे पहले इसके episodes होने वाले थे 8 और वो होने वाले थे 1 गंटे के episodes लेकिन फिर Russo Brothers की entry होती है और वो इस series के बहुत सारे हिस्सों को reshoot करते हैं और फिर episodes की length को 40-45 मिनट पर लेकर आते हैं तो आप bore होने का chance ले ही नहीं सकते वो आपको bore होने ही नहीं देंगे लेकिन एक चीज जो मुझे थोड़ी अजीब लगी वो ये है कि एक shot है जो rotating camera angle वाला shot होता है जो आप Black Panther में भी देख चुके होंगे उस shot को बहुत बार use करा गया series के अंदर और उस time पर मैं यार थोड़ा confused हो गया था क्योंकि उस camera rotating angle वाले shot का मतलब होता है कि power dynamics का shift होना जो कि third episode के end में हमें बिलकुल apt लगता है कि हाँ भाई यहाँ पर तो ये वाला shot काम करता है लेकिन इस series के बाकी दो episodes में और तीसरे episode में भी एक जंगे use किया गया है वहाँ पर ये लगता है कि या तो उन्होंने ये creative choices के लिए किया होगा या फिर उन्होंने वो ही दिखाने के लिए choose किया है जो हम सोच रहे है तो वहाँ पर मुझे थोड़ा confusion लगा अब इस series से हमें क्या expect करना चाहिए मुझे तो लगता है कि यार ये एक entertaining series होने वाली है full of entertainment के लिए इसको बनाया गया है बहुत जादा deep इसमें कुछ plot हमें देखने के लिए तो ऐसा नहीं मिलेगा जो मुझे लगता है and इस series की पूरे 6 episodes के अंदर ये भाई आपको invest तो करके रखेगी आप और जानना चाहोगे characters के बारे में story के बारे में मेरे साब से ये अपना काम कर जाएगी लेकिन सबसे बड़ा drawback जो इस series के साथ है वो अभी तक वो ये है कि यार characters की जो motivation है वो अबे पता नहीं चलती है एक के बाद एक हर episode में काफी सारे चीज़े पता चल रही है लेकिन उसके लिए आपको patience रखना होगा अगर आप ऐसे series या फिर ऐसे show देखते हो जहाँ पर instantly आपकी connection है वो characters के साथ एकदम से बन जाता है तो यहाँ पर वो आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा इसी point पर बहुत सारे लोग इस series को छोड़ सकते हैं कि आपको पता है कि यह series एक global series होने वाली है इसको multiple countries के अंदर इसके spin-offs आएंगे इंडिया, इटली, स्पेन, मेक्सिको इन सभी countries के अंदर इसके spin-offs आने वाले हैं और इंडिया में तो इस series की shooting भी शुरू हो गई है जिसके main lead में होने वाले हैं वरुन धवन और समैंथा प्रभू इस series से यार expectation बहुत जादा है I hope कि यह अपने आने वाले seasons में अपने spin-offs में बहुत ही जादा surprise करें हमें कुछ हमारे सामने बहुत ही जादा grand amazing चीज़े लेकर आए तो यह थी मेरे views Citadel web series को लेकर आपको क्या लगता है comments में बताओ आपको पसंद आई है या नहीं आई है और ये वीडियो आपको कैसे लगी like जरूर करना subscribe जरूर करना thank you for watching bye bye